तो आज मैं आपको लौकी और चाना दाल की सबजी बना के दिखाऊंगी, बच्चे लौकी खाते नहीं, लेकिन आज आप मेरे तरीके से बनाएंगे, तो बच्चे भी खाएंगे, इसके रहे चाहिए आदर प्लो लौकी, एक कट्वडी चाना दाल, जो में दो गंटे पहले बिगा के अखी थी, और चाहिए मसाले, फ्लाल मिच्ची, घनिया पॉडर, जीरा पॉडर, हल्दी, और चाहिए पैज, अध्रक लसुन का पेस्ट, नमक और हींग, ठीक है, आएए बनाते हैं, कुकार में बनाओंगी सबजी को में, कडाही में बनाओंगी आज, कुकार को बनाओंगे, बनाओंगे, मैं सर्सो तेल से बनाती हूँ, आप जिस तेल को इस्तिमाल करते हैं, उसी तेल से बनाएं, यह जीरा और सर्सो है, आधा चमच डालेंगे, तेल गराम हने के बाद इसको डालेंगे, और श्री को जाएंगे, बनाओंगे, प्रिट काराम है, बनाओंगे, यह जीरा और से भीरा और से ने यह जिस के लिएए, पक्राशित थाएंगे, युछितियू अ इसमें हेंग डालेंगे बारी कटवा पैस डालेंगे पैस को ब्राउन में तक प्राइ कर लेंगे पैस को कम कर देंगे और इसमें मसाले डालेंगे तीखा वाला लागमिर्च पाउडर कश्मिदी लागमिर्च पाउडर हल्दी पाउडर धनिया पाउडर फोड़ा जीरम पाउडर इसमें डालेंगे स्वादंसर नमप इसको दिलाएंगे फिर इसमें आधा चम्माच लसून, अद्रग और हरी मिच का पेस्ट अधा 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 इसमें टमाटर डालेंगे अधा इसको कम में ही रखेंगे नई तो मसला जल जाएगा अधा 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 आ अधा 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 तमाटर पंचेट, अब इसमें बिगावा चना दाग डालेंगे, अब इसमें लोकी डालेंगे, कटा हूँ है, इसको मैं चिम के द्वो के बारी काटे रखेंगे, बारी काटे बारी को लोकी, इसको मैं चालेंगे नदीन, इसको में चालेंगे, इसको, अब मैं इसे पाने डालेंगे, ज्यादा नहीं, लौकी वैसे भी पाने खोड़े रहा है, तो तोड़ा सा पाने डालेंगे, और इसको अच्छे से, सीटी लगाके कुकर को बच कर दूँ, चार पास सीटी आने तर इसको बचने दूँगे, अब लेगे, एक सीटी आ गया, अब इसको गैस को कम करेंगे, कम करने के बाद इसको तीन सीटी और आने देंगे, कम फ्लेम में तीन सीटी आने देना, दे जाच में उसके बाद फिर गैस को कम करके, तीन-चार सीटी और देखे, फिर अब में शुकर ठंगा हो गया, अब में इसको खोल रहे हैं, सब्जी बंगे प्यार है, अब में इसमें ये मेगी मसाला डालूँगी, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चे बड़े चाव से खाएंगे, और इसको दस गिनट और पका लोगे, इसको थोड़ा पानी है, थोड़ा सा पानी इसका सुख जाएगा तब तर पका लोगे, इसमें आप धनिया पती से गार्णिश कर सकते हैं, इसमें आप धनिया पती से गार्णिश कर सकते हैं, इसमें आप धनिया पती से गार्णिश कर सकते हैं, इसमें आप धनिया पती से गार्णिश कर सकते हैं, इसमें आप धनिया पती से गार्णिश कर सकते हैं, झाल झाल